India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं रचना बंसल। फेस्टिवल सीजन चल रहा है, आज धनतेरस का दिन है, रौनक चारों तरफ है, बाजार भी सजे हुए हैं, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत भी इस फेस्टिवल सीजन ने बढ़ा दी है। वो कैसे? आप जब दिल्ली-एनसीआर की सड़कों पर निकलेंगे तो आपको एक चारों तरफ धुंध की लेयर नजर आएगी। अमूमन ऐसा सर्दियों में दिखाई दिया करता था जब कोहरा छाता था, लेकिन अभी कोहरा नहीं छाया है। दिल्ली-एनसीआर में आने के बाद आप इस चीज़ का एहसास कर पाएंगे कि ये दरअसल फॉग नहीं, ये स्मॉग है। एयर क्वालिटी इंडेक्स दिल्ली-एनसीआर का बिगड़ा हुआ है और यही पोल्यूशन आपको और हमें सता रहा है। इस पोल्यूशन से बचने के लिए लोग अलग-अलग तरीके के इंतज़ाम करते हैं, अलग-अलग तरह के नुस्खे आजमाते हैं। मैं ये ग्रीन टी पी रही हूँ जिसमें हल्दी है, मुलेठी है, अदरक है। इस तरह के फ्लेवर्स के साथ जब गरम-गरम ग्रीन टी गले में जाती है तो थोड़ी सी राहत मिलती है, क्योंकि सांस लेने में दिक्कत हो रही है, गले में खराश महसूस हो रही है और सबसे ज़्यादा परेशानी उन लोगों के लिए है जो अस्थमैटिक हैं। डिजिटल टीम के साथ चूंकि मैं मौजूद हूँ तो यहाँ भी कुछ लोगों से बात कर लेती हूँ। अगर मुझे प्रॉब्लम हो रही है तो जाहिर सी बात है कि आम लोगों को ये दिक्कत पेश आ रही होगी। अब मैं कपिल से पूछती हूँ, कपिल, आपने कुछ महसूस किया क्या?
मैम काफ़ी ज़्यादा धुआं हमारे को मतलब दिन प्रतिदिन बढ़ता दिखाई दे रहा है। मतलब मतलब कम तो हो ही नहीं रहा है ये एक्सटेंड ही होता जा रहा है कि मतलब जैसे अभी पंजाब में और हरियाणा में पराली के बहुत ज़्यादा केसेस बढ़ गए मतलब सामने आ रहे हैं। पैंतालीस परसेंट जो हरियाणा और पंजाब में से सबसे ज़्यादा पराली के जो चांसेस आए हैं इस बार मतलब हर साल आते हैं ये इस बार कुछ मतलब सरकार के मना करने के बाद भी ये सारी चीज़ें दोबारा से हो रही हैं।
और कितना कितना कहा जाता है किसानों को पराली मत जलाइएगा, चालान होंगे, किसानों के चालान हो भी रहे हैं, लेकिन ये परेशानी है जो हर साल दिल्ली-एनसीआर के लोग झेल रहे हैं, देख रहे हैं। कपिल बता रहे हैं कि ये पंजाब और हरियाणा में खासतौर से जो पराली जलाई जा रही है उसकी वजह से पोल्यूशन बढ़ा है और यही पोल्यूशन आपको और हमें परेशान भी कर रहा है। शिवानी, आप बहुत अच्छे से आज तैयार होकर आई हैं, आज धनतेरस है, फेस्टिवल सीजन है, रौनक तो है, लेकिन ये जो पोल्यूशन है ये आपको भी परेशान कर रहा है क्या?
बिल्कुल मैम, जैसे कि पॉल्यूशन अभी चल ही रहा है कि नॉर्मल डेज़ पे अभी और चल रहा है, लेकिन अब जैसे दिवाली है परसों, तो उसके बाद पटाखे, वैसे तो अ, कानून आया है कि अगर पटाखे कोई जलाएगा तो उसे छः महीने की जेल होगी, लेकिन उसके बाद भी स्टिल हमें भी पता है कि लोग हैं जो चलाएंगे पटाखे, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे खरीदे हैं पटाखे। तो अब देखने वाली बात है कि दिवाली के बाद कितना स्मोक होता है, कितनी ज़्यादा तकलीफ और अस्थमा, जैसे आपने बोला कि अस्थमा के पेशेंट।
खासतौर से जो छोटे बच्चे हैं घर में या फिर जो बड़े बुजुर्ग हैं उन्हें दिक्कत ज़्यादा होती है। हम इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए यही लोगों को कहना चाहेंगे कि हो सकता है कि आपको ये लग रहा हो कि बिना पटाखों के तो दिवाली कैसी, बिना पटाखों के ये कैसा त्यौहार है जिसे हम मनाएं, लेकिन थोड़ा सा अगर आप सावधानी बरतेंगे तो फिर अब इन दिक्कतों से आप दूर हो सकते हैं, इन दिक्कतों से लोगों को परेशान होने से आप मुक्त करवा सकते हैं। आशु भी हमारे साथ हैं। आशु, आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पर अक्सर वीडियो बनाया करते हैं, एक्यूआई को लेकर क्या सोच रहे हैं? एक्यूआई को लेकर लोगों को अवेयर करना है?
जी मैम, Delhi गवर्नमेंट भी इस पर काम करी, जैसे कि 28 अक्टूबर से उसका एक इनिशिएटिव चालू होने वाला है कि रेड लाइट ऑन और कार ऑफ। तो अभी ये जो लोग बोल रहे हैं कि दिवाली तक ही रहेगा, इस बार हमने देखा भी कैसे कि गाड़ियों की सेलिंग भी ज़्यादा बढ़ी है। तो अगर आप पटाखे पे बैन लगाते भी हैं तो गाड़ियाँ आपको रोड पे दिखाई देने वाली, क्योंकि गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा बिकी हैं और गाड़ियों की वजह से भी पॉल्यूशन ऑब्वियसली उससे ही बढ़ता है, क्योंकि ऐसा होगा नहीं कि दिवाली आ गई तो पॉल्यूशन फटाक से। अब एक तो हमारा एटमॉस्फेयर चेंज होता है, विंटर सीज़न आते हैं तो हवा और नीचे की तरफ दबाव डालती है, तो धुंध जो होती है वो आस पास ही रह जाती है। इसके बाद से इंडस्ट्री भी इस टाइम काफ़ी ज़्यादा वर्क करती है, वर्क प्रेशर ज़्यादा रहता है। तो दिल्ली के आसपास के जो एरियाज़ है, गाज़ियाबाद है, फरीदाबाद है, उधर से भी इंडस्ट्री के पॉल्यूशंस और जो हवाएँ होती हैं, जहरीली जो धुआँ होती है, वो भी टाउन के अंदर आती है। और जैसे कि कपिल ने बताया कि पराली भी जल रही है और गाड़ियों की बिक्री हुई है, तो ज़्यादा से ज़्यादा मैं यही बोलूँगा कि आप कोविड को लेकर एन नाइन्टी फाइव मास्क यूज़ कर रहे थे तो उसके लिए तो यूज़ कीजिए ही कीजिए, आप इसके लिए भी यूज़ कीजिए क्योंकि वो आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। पोल्यूशन आपको लंबे टाइम के लिए इफ़ेक्ट करने वाला है।
पोल्यूशन ऐसा नहीं है कि चुटकी भर में चला जाएगा या फिर पलक झपकते ही बढ़ जाएगा। पोल्यूशन धीरे धीरे बढ़ता है और धीरे धीरे ही फिर वापस से नॉर्मल होता है। कोशिशें आपको और हमें सभी को करनी है और जैसा हम कह रहे हैं कि सिर्फ पटाखे जलाने से नहीं बल्कि गाड़ी अगर आप रेड लाइट पर ऑन रखते हैं तो उसकी वजह से भी दिक्कत बहुत ज़्यादा बढ़ जाया करती है। और अब अलग अलग तरीके से कॉन्ट्रीब्यूट अगर आप करेंगे तो पर्यावरण को साफ और स्वच्छ रखने में आपका भी बड़ा योगदान रहेगा। ये इनिशिएटिव आज से अभी से लीजिए ताकि सांस लेने में न किसी अस्थमैटिक को दिक्कत हो, ना आम लोगों को दिक्कत हो, छोटे बच्चे स्वस्थ रह सके, बड़े बुजुर्ग की हेल्थ अच्छी रह सके। इनिशिएटिव हमें लेना है, आपको लेना है, सबको लेना है।